नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो आज का शहर है Sterlite Technologies Limited. Sterlite Technologies Limited के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए स्टरलाइट टेक्नोलॉजी के बारे में बात करेंगे तो बेसिकली मैं कंपनी की वेबसाइट पे हूँ। तो बेसिकली कंपनी किस सेगमेंट के अंदर है, बेसिकली कंपनी नेट नेटवर्किंग के अंदर है। बेसिकली कंपनी क्लाउड मैनेजमेंट करती है और जो आईटी टेलीकॉम सेक्टरों के लिए जो इक्विपमेंट लाइक टावर के अंदर जो इक्विपमेंट लगते हैं उस तरह की सर्विस ये लोग कंपनी देती है, ठीक है ना। इनका सॉल्यूशन उस तरह का है। तो फाइबर होता है, F F T T X access network solution देते हैं, फाइबर सॉल्यूशन देते हैं, नेटवर्क मॉडर्नशिप सॉल्यूशन देते हैं। लाइक टावर आपने स्मार्ट पोल देखे होंगे ना, दिल्ली एनसीआर के अंदर आपको स्मार्ट पोल, मेट्रो सिटीज़ के अंदर आपको स्मार्ट पोल देखने को मिली होगी। तो उस तरह के स्मार्ट पोल ये लोग डिजाइन करते हैं, उस तरह का सॉल्यूशन ये लोग प्रोवाइड करते हैं। अब देखिए ये लोग यूके के अंदर, मोस्ट ऑफ द यूके के अंदर देखिए इन्होंने फाइव जी को लॉन्च कर रखा है, साउथ अफ्रीका, यूएसए, यूके, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, मलेशिया। तो एफ टी टी और इनका फाइव जी का सॉल्यूशन अभी तक चल रहा था कि इंडिया के अंदर फाइव जी आने वाला है, ठीक है ना। ये ग्लोबली वाइज कंपनी है। तो स्टल स्टरलाइट टेक्नोलॉजी लिमिटेड के अंदर बात करेंगे तो बेसिकली कंपनी का काम आपको मोटा मोटा एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ मैं, जितना मेरे से हो पा रहा है। बाकी आप वेबसाइट पर खुद भी एनालाइज कर सकते हैं इसके बारे में। देखिए इंडिया के अंदर अब फाइव जी आने वाला है थोड़ा दिन में, फोर जी जियो ने फाइव जी लॉन्चिंग के लिए प्रिपेयर हो चुका है। तो फाइव जी को ऑपरेट करने के लिए कोई ना कोई कंपनी तो आगे आएगी ना, फाइव जी की कनेक्टिविटी को आपस में कंट्रीब्यूट कराने के लिए। तो जो पहले से एक्सपर्ट होगा तो काम उसी को मिलता है, ये तो हमको ही पता है, आप लोगों को पूरा एक्सप्लेन है कि भाई काम उसी को देता है, एक्सपर्ट को काम दिया जाता है। तो ये लोग फाइव जी के फाइव जी के मॉडल को चलाने के लिए बहुत एक्सपर्ट हैं। तो अब इंडिया के अंदर जैसे फाइव जी का क्रेज बढ़ेगा, जैसे फाइव जी लॉन्च होगा पूरी तरह से, तो इन इस कंपनी को डेफिनेटली काम मिलेगा। तो इस कंपनी का जो शेयर रेट होगा वो डेफिनेटली अब बूम जाएगा। अभी शेयर गिरा हुआ, गिरने की वजह ही बजाऊंगा थोड़ी देर में। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए इनका सॉल्यूशन इस तरह का सॉल्यूशन ये प्रोवाइड करते हैं। तो ये हमारा मोटा मोटा ओवरव्यू था। क्लाउड क्लाउड सर्विसिंग ये देते देते हैं कंपनियों को, ठीक है ना, टेक्नोलॉजीज के रिलेटेड सब लाइव टेक्नोलॉजीज के लिए, लाइव वीडियोस के लिए जिस तरह के ये सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है, बेसिकली नेटवर्क सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। अब चलते हैं इनके अंदर, इसका आज के ट्रेडिंग सेशन कैसा उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए आज के दिन ये जीरो पॉइंट सेवेंटी थ्री परसेंट गिरावट के साथ ये बंद हुआ। एस टी एल के नाम से वैसे कंपनी प्रचलित है स्टरलाइट के टेक्नोलॉजी लिमिटेड के बाद। तो ये देखिए कंपनी कब से नाइनटीन एटी एट से है, पुणे में इसका हेडक्वार्टर है। देखिए ओपन होता है सात सौ दो सौ सात रुपये पाँच पैसे पे, हाई मारा दो सौ दस रुपये का, लो मारा दो सौ तीन का।
आज के लो पे ही बंद हुआ है। फिफ्टी टू हाई है तीन सौ अट्ठारह का, फिफ्टी टू लो एक सौ बहत्तर पे का। ये आसपास अपने फिफ्टी टू के लो के आसपास देखिए पाँच दिन के अंदर इसने अच्छा खासा चौबीस परसेंट जीरो चौबीस परसेंट की गिरावट के साथ बंद हुआ है। वन मंथ के अंदर इसने अभी तक अट्ठाईस परसेंट रिटर्न दिया हमारे को माइनस में। सिक्स मंथ के अंदर इसने बत्तीस परसेंट रिटर्न दिया माइनस में। ईयर टू डेट के अंदर भी तो इसने अट्ठाईस परसेंट रिटर्न दिया हमारे को माइनस ने। तो अब देखिए इसके अंदर देखिए सबसे पहले बात करेंगे इसका मार्केट कैप के बारे में। बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था उन्नीस तारीख को आया था। रिजल्ट थोड़ा ख़राब आया था क्योंकि अर्निंग्स तो सही थी, बाकी प्रॉफिट कम आया था, जिस वजह से मैं गिरावट की वजह से। अब इसके रिजल्ट पे ही कंपेरिजन करेंगे। इसका रिजल्ट करोड़ में था, देखिए समझते हैं। देखिए रिजल्ट पूरा ओवरव्यू नहीं होता मेरा, तो मोर ऑल आपका ओवरव्यू करके देता हूँ, पूरा डीप एनालाइज नहीं होता है। तो देखिए Sterlite Technologies लिमिटेड आपको Nse Bse दोनों में मिलेगा। इसका मार्केट कैप है आठ हज़ार एक सौ दो करोड़ रुपये का, स्टॉक पी है अड़तीस पॉइंट एट का, स्टॉक आर ओ सी इसका बारह पॉइंट टू परसेंट का, बुक वैल्यू इसकी फिफ्टी टू पॉइंट टू पैसे की और return of equity four fourteen point one percent की, डिविडेंड इसका है जीरो पॉइंट नाइन्टी एट परसेंट का और फेस वैल्यू इसकी दो रुपये की है। अब देखिए कंपनी रिटर्न, कंपनी ने अपनी return of equity maintain maintenance रखी है तीन साल की forty twenty four point thirty thirty four percent के हिसाब से, और कंपनी ने डिविडेंड भी अपना मेंटेन रखा है ट्वेंटी एट पॉइंट एटी वन के परसेंट के रेशो के हिसाब से। अब चलते हैं इसका थोड़ा सा क्वार्टर थ्री के रिजल्ट की ओवरव्यू लेते हैं। तो देखिए उन्नीस तक को रिजल्ट आया था, जब तक हमने इसका कवर नहीं किया था, बट अब मुझे लगता है इसमें जो गिरावट होती है वो गिरावट हो चुकी है। यहाँ से अब रिवर्सल ट्रेंड आएगा। रिवर्सल ट्रेंड से पहले हम जानेंगे वजह भी गिरने की, तो उसके लिए क्वार्टर थ्री का रिजल्ट का ओवरव्यू करना बहुत ज़रूरी है। देखिए इनकी सेल हुई थी क्वार्टर थ्री के अंदर एक हज़ार तीन सौ छप्पन करोड़ रुपए की है, इनकी करोड़ में थी सेल ये, और इनका एक्सपेंस हुआ था एक हज़ार चार सौ छः करोड़ रुपये का। तो देखिए सेल्स के बढ़ते ही एक्सपेंस का बढ़ गया, तो इसलिए ऑपरेशन प्रॉफिट आया था इनको माइनस में इक्यावन करोड़ का। इनको अदर इनकम आई थी उन्नीस लाख की, तो इनको नेट प्रॉफिट आया था एक सौ सैंतीस लाख का माइनस में करोड़ में, सॉरी, और ईपीएस इनका गया था माइनस में इस क्वार्टर में माइनस में थ्री पॉइंट फोर्टी फाइव का। अब लास्ट क्वार्टर से कंपैरिजन करेंगे, लास्ट क्वार्टर में इनकी सेल थी एक हज़ार पाँच सौ आठ करोड़ रुपए की और एक्सपेंस था एक हज़ार दो सौ छियालीस करोड़ रुपए का, और ऑपरेशन प्रॉफिट था लास्ट क्वार्टर में दो सौ बासठ करोड़ रुपए का, अदर इनकम थी ग्यारह करोड़ की, और इनको नेट प्रॉफिट आया था उस टाइम लास्ट क्वार्टर में एक सौ छः करोड़ रुपए का और ईपीएस था इनका टू पॉइंट सिक्सटी सिक्स। तो इसके लिए देखेंगे आप कंपैरिजन, सेल में भी घटत देखने को मिली हमारे को, ऑपरेशन प्रॉफिट हमारा मुनाफे से कंपनी घाटे में चली गई है, नेट प्रॉफिट के अंदर भी मुनाफा था वो घाटे में चला गया, और ईपीएस भी हमारा मुनाफे में था वो घाटे में चला गया था, जिस वजह से अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। अब थोड़ा ईयर ईयर वाइज कंपैरिजन करेंगे तो देखिए लास्ट ईयर सेल थी एक हज़ार तीन सौ।
चौदह करोड़ की, वो घट के हुई थी एक हज़ार तीन सौ छप्पन करोड़ रुपए की। तो घटत देखने को मिली हमें, थोड़ी सी घटत देखने, ज़्यादा घटत देखने को नहीं मिली। और एक्सपेंस था हमारा एक हज़ार पचासी, वो बढ़ के बढ़ के हुआ एक हज़ार चार सौ छः करोड़ रुपये का। और देखिए नेट प्रॉफिट था हमारा तीन सौ, दो सौ तीस का, वो घट माइनस में गया, माइनस में इक्यावन। तो आप देखेंगे हमारा ऑपरेशन प्रॉफिट भी 230 से घट के हो गया था माइनस में इक्यावन करोड़। और नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो वो भी हमारा सत्तासी करोड़ से घट के हो गया था एक सौ सैंतीस करोड़। और ईपीएस था हमारा 2.19, वो घट के हो गया था 3.45 माइनस में। आप देखेंगे कंपनी सेल के साथ साथ कंपनी का प्रॉफिट भी और ईपीएस भी सब कुछ डाउन हो गया था। क्वार्टर थ्री का रिजल्ट इसलिए खराब देखने को मिला था। कंपनी मुनाफे से घाटे में गई थी, बट कंपनी अच्छी, कंपनी फंडामेंटल अच्छा है। इस, इस तिमाही में कंपनी ने अपने रिजल्ट हम खराब घोषित करें, बट ये देखेंगे आप मार्च क्वार्टर में इनकी सेल देखेंगे, फिर सितम-, जून क्वार्टर में, फिर सितंबर में ना बढ़ के करी थी। तो देखिए कंपनी अच्छी है, मैनेजमेंट अच्छा, कंपनी का काम अच्छा है, तो फाइव जी का काम आगे चल के बढ़ेगा घटेगा नहीं, ये चीज़ समझने वाली बात है। अच्छे शेयरों के अंदर जब भी उनके अंदर गिरावट हो, जब भी हमें उसमें बाय करना चाहिए। अच्छे शेयरों के अंदर हमें समय पर ही समझना चाहिए, क्योंकि उप-, उतार चढ़ाव हर कंपनी के साथ होता है, बट कंपनी अभी भी वर्किंग में है और कंपनी अच्छी अर्निंग अर्न कर रही है। देखिए करोड़ में कर रही है, और सी कंपनी तो लाखों में करती है इनकम, ये करोड़ के अंदर अभी भी इनकम जनरेट कर रही है। इसका मतलब वेंचर काफ़ी बड़ा है और काफ़ी ग्लोबली वाइज फेमस भी है, ग्लोबली वाइज इनका वेंचर फैला भी हुआ है, ये चीज़ समझिए आप। अब देखिए इनके अंदर अब दिसंबर क्वार्टर के इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग घटी है इस क्वार्टर में चौवन पॉइंट चौबीस से घट के हुए चौवन पॉइंट बीस, और एफ I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, देखिए छः पॉइंट इकतीस से बढ़ के सात पॉइंट जीरो एक करी है एफ I ने, और डी I ने अपनी होल्डिंग घटाई है दस पॉइंट नौ से घट के हो गई है सात पॉइंट जीरो आठ। अब देखिए इकतीस पॉइंट सेवेंटी वन इसके हो गए पब्लिक की होल्डिंग। तो इसमें बस एक ही इजाफा देखने को मिला हमारे को, बाकी देखिए रिजल्ट तो खराब था, रिजल्ट का इंपैक्ट भी आपको देखने को कैसा मिला। आप देख चलते हैं इसके डेली चार्ट पे, तो डेली चार्ट पे दिखाता हूँ आपको। देखिए रिजल्ट आया था हमारा उन्नीस तारीख को, सत्रह अट्ठारह को गिरावट हुई, तो उन्नीस तारीख को देखिए कितना गिरा था ये, यानी दो सौ सत्तर पे ट्रेड हो रहा था, ये गिर के आ गया था दो सौ पैंतालीस पे, दो सौ पचास पे आ गया था, यानी बीस रुपये एक ही दिन में पूरा दस परसेंट की गिरावट देखने को मिली। फिर नेक्स्ट डे भी अच्छी खासी गिरावट हुई, और अब देखिए शेयर में करेक्शन के बाद शेयर एक लेवल पे आ गया था, एक सौ निन्यानवे के सपोर्ट ले लिए, बार बार दो बार शेयर ने दो एक सौ निन्यानवे सपोर्ट लिया है। और देखिए जितना इसको गिरना था वो गिर चुका है। ये देखिए शेयर के अंदर सपोर्ट लगी हुई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कब सपोर्ट बनी थी इसके अंदर एक सौ निन्यानवे की, ये सपोर्ट हुई थी एक अप्रैल के आसपास बनी थी दो हज़ार इक्कीस के अंदर ही। ये इस लेवल पर अब सपोर्ट ले रहा है, तो इस लेवल को भी बार बार ब्रेक नहीं कर रहा है, यहाँ पे आके फिर से अब ट्रेंडिंग की तरफ गया। तो हमें क्या करना है, इसी लेवल का अब स्टॉप लॉस लेके चलना है, एक सौ निन्यानवे का स्टॉप लॉस से बाय करेंगे। देखिए जितना इसमें खराब होना था वो हो चुका है, जितना बेकार इस शेयर को होना था वो हो चुका है। जितने रिजल्ट के अगर आपने देख लिया, सीधा शेयर कहाँ दो सौ सत्तर रुपये ट्रेड करता, कहाँ अभी एक सौ दो सौ रुपये पे आ गया, यानी सत्तर रुपये का डिफरेंस एक ही बार में झटके में देखने को मिला आपको दस दिन के अंदर ही। अब यहाँ से ट्रेंड रिवर्सल होगा, वापस अब ट्रेंडिंग की तरफ जाएगा धीरे धीरे। आप देख भी सकते हैं एक सौ निन्यानवे के बाद से ये अभी भी दो सौ का लेवल को होल्ड अच्छी तरह से कर रहा है। और देखिए M S C D slightly up trend, up slightly cross ये गैप अप को फील कर रही है और आर एस आई भी हमारा ट्रेंडिंग अप फॉलो अप ट्रेंड की तरफ जाने को तैयार बैठा हुआ। तो अब मेरा मानना है कि अब यहाँ से जितने इसमें गिरावट होने वो गिरावट हो चुकी है, रिजल्ट का इंपैक्ट जितना इसमें आना था वो आ चुका है। अब हमको इसके अंदर एक सपोर्ट लग रहा है एक सौ निन्यानवे, तो उसी का स्टॉप लॉस लेके चलेंगे। एक सौ निन्यानवे को थोड़ा तो अच्छी खासी और गिरावट करेगा, बट मुझे लगता है एक सौ निन्यानवे दो बार इसने सपोर्ट लिए और दो बार वहीं से ही वापस जंप मारा, इसने वापस अप ट्रेंडिंग की तरफ गया है। तो यहाँ से आप बाय करेंगे दो एक सौ निन्यानवे का स्टॉप लॉस लेके चलेंगे तो यहाँ से पहला टारगेट आएगा दो सौ दस का, दूसरा टारगेट दो सौ पंद्रह का, तीसरा टारगेट दो सौ बीस का। क्योंकि देखिए ये जो कैंडल है दो सौ चालीस तक के, तो मेरे को लगता है ये शॉर्ट टर्म के अंदर यानी कि दस से पंद्रह दिन के अंदर अब यहाँ से दो सौ बीस तक के लेवल आपको इसी तरीके से दिखा देगा। और कल के दिन फाइव जी को लेकर बजट के अंदर कुछ अनाउंसमेंट भी आती है तो भी इस शेयर के अंदर मूवमेंट देखने को मिलेगा। तो मैं कर मेरी मेरी उम्मीद है कि अब मेरे को लगता है यहाँ से ये शेयर अब वापस चलेगा, अब ट्रेंडिंग तरफ आएगा, क्योंकि जितने इसमें रिजल्ट और जितना खराब होना था वो हो चुका है। अब यहाँ से डेफिनेटली वापस चलेगा और बाबा सपोर्ट लेके एक सौ निन्यानवे की वहीं से चल रहा, तो हम भी एक सौ निन्यानवे का स्टॉप लॉस लेके चलेंगे। तो आपको क्या करना है, एक सौ निन्यानवे के स्टॉप लॉस से बाय करना है और पैसा साथ होल्ड रख के बने रखना है। अब इसमें जल्दी आपको दो सौ बीस तक के लेवल आपको जल्दी देखने को मिलेंगे। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.